दोस्तों, इस वीडियो में हम ssc cgl 2022 का data analysis करेंगे और इसमें देखेंगे कि 90 प्लस स्कोर करने वाले कितने स्टूडेंट हैं, 100 प्लस कितने हैं और 110 प्लस कितने हैं, और यहाँ पर बात करें 125 की कितने स्टूडेंट है, 137 प्लस कितने स्टूडेंट है। और आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको थोड़ा सा एक मैं मतलब एक एक्स्ट्रा चीज़ भी बताने वाला हूँ कि आपको, आपको करना क्या है। अगर जॉब लेनी है तो आप कितना पीछे हो, आपसे कितने लोग आगे हैं, ये चेक करना, ठीक है। ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में और लास्ट में बहुत ही अच्छी चीज़ें आपको बताऊंगा, तो पूरा देखना वीडियो को। चलिए देख लेते हैं। सबसे शुरुआत करते हैं 90 प्लस मार्क्स से। 90 प्लस, तो 90 प्लस स्कोर करने वाले हमारे पास स्टूडेंट है। देखिए 1,80,000 लगभग में से 1,24,000 स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने 90 से ऊपर स्कोर किया है, 90 या 90 से अधिक स्कोर किया है। और मैंने आपको बताया था कि 10% लोग कंपटीशन में होते हैं, यानी, अ, फॉर्म भरे गए थे लगभग साढ़े, अ, मतलब चौंतीस पैंतीस लाख के आसपास भरे गए थे, तो लगभग साढ़े तीन लाख कैंडिडेट हमें चाहिए कंपटीशन वाले। तो 1,80,000 का है तो इसको डबल करूंगा तो लगभग साढ़े तीन लाख के आसपास आ जाएगा। तो इसको भी डबल करेंगे, यानी इसको डबल करेंगे तो बारह दूनी चौबीस, यानी लगभग लगभग दो लाख चालीस हज़ार स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने इस एग्ज़ाम में 90 से ऊपर का स्कोर किया है, 90 से अधिक का स्कोर किया है। इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। आगे देखते हैं। अब ये देखिए 98 मार्क्स के हैं। अब नाइन्टी एक, अ, एक सौ अस्सी में से अट्ठानवे प्लस स्कोर करने वाले एक लाख, अ, आठ हज़ार लगभग कैंडिडेट्स हैं। तो अब इसको भी डबल करते हैं, यानी कि लगभग लगभग दो लाख सोलह हज़ार कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने अट्ठानवे से ऊपर का स्कोर किया है। देखिए 8 नंबर बढ़ाते ही लगभग लगभग यहाँ पर कितने, अ, चौबीस हज़ार स्टूडेंट्स बाहर हो चुके हैं, 8 नंबर बढ़ाते ही, है ना। पिछली बार हमने पिछला डेटा 90 का था, ये 98 का है। अब एक चीज़ ध्यान में रखेंगे, जो व्यक्ति 98 से ऊपर है तो वो 90 से ऊपर तो होगा ही होगा, यानी इनमें दो लाख सोलह हज़ार में ऐसे students भी हैं जो 90 से ऊपर भी हैं, है ना। तो आप डेटा को लेकर कन्फ्यूजन में म-, मतलब कंफ्यूज क्रिएट मत करना अपने माइंड में, जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ बिल्कुल सही है, ठीक है, रैंक iq के अकॉर्डिंग।
अब देखिए 110 की अगर बात करें तो भैया एक लाख अस्सी हज़ार में लगभग सेवेंटी नाइन थाउजेंड यानी लगभग लगभग अस्सी हज़ार स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 110 प्लस स्कोर किया है। डबल करेंगे तो आठ दूनी सोलह, तो लगभग एक लाख साठ हज़ार स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 110 मार्क्स से ऊपर का स्कोर किया है। अभी देखिए यहाँ पर कितना अंतर आ चुका है। जैसे ही मैंने 10 नंबर बढ़ाए तो यहाँ से आउट 12 नंबर जैसे ही मैंने बढ़ाए अट्ठानवे से मैं 110 पर पहुँचा तो कितने स्टूडेंट 40 ये और कितने थे 116, 16 वो छप्पन हज़ार स्टूडेंट्स बाहर हो चुके हैं 10 नंबर बढ़ाते ही। तो देख सकते हैं, ठीक है, इतना स्कोर करने वाले कितने स्टूडेंट हैं। और अब यहाँ पर देखते हैं आगे, देखो ये देखो 125 से अधिक स्कोर करने वाले स्टूडेंट कितने हैं, एक लाख सत्तर हज़ार में से लगभग इकतालीस हज़ार। अब एक चीज़ आपको ध्यान रखना, यहाँ पर मैं डबल नहीं करूँगा क्योंकि 125 स्कोर करने वाले बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिन्होंने अपना रैंक iq पर चेक नहीं किया होगा, है ना। बहुत मतलब बहुत ज़्यादा लोग नहीं बचे होंगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, पहले ही सारी चीज़ें अपने माइंड में रखते हैं, ठीक है। तो मैं ये मान के चलता हूँ कि बहुत कम लोग बचे होंगे, तो लगभग लगभग 125 प्लस वाले को मैं 50 से 60 हज़ार ही मान के चलता हूँ। 50 से 60 हज़ार के बीच में ही ऐसे इतने स्टूडेंट हैं जो 125 से अधिक स्कोर जिन्होंने किया है। अब एक चीज़ आप ध्यान रखो, वैकेंसी तो लगभग पैंतीस हज़ार ही है, लगभग अगर मैक्सिमम वैकेंसी की बात करें तो पैंतीस से सैंतीस हज़ार है, लेकिन 125 से अधिक स्कोर करने वाले स्टूडेंट भी लगभग 50 से 60 हज़ार है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आपको इन स्टूडेंट्स को कॉम्पीट करना है, एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस वाले स्टूडेंट को कंपटीशन देना है, अ, मतलब सिलेक्शन लेना, तो इनको कंपटीशन आपको देना पड़ेगा, इनको पीछे करना होगा। और ये पीछे तभी हो सकते हैं जब आप इनसे ज़्यादा पढ़ाई करोगे। ध्यान से सुनना मेरी बात, इनसे ज़्यादा पढ़ाई करोगे तभी आप इनको पीछे कर सकते हो। अदरवाइज जिनका अभी जिनके मार्क्स एक सौ, एक सौ पच्चीस, एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस है, उन्हीं के चांसेस है सिलेक्शन लेने के। तो ये एक पॉइंट है बहुत बड़ा। आगे देखते हैं, लास्ट में एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस से ऊपर स्कोर करने वाले कितने स्टूडेंट होंगे, एक लाख अस्सी हज़ार में इक्कीस हज़ार है, तो यहाँ पर लगभग लगभग तीस हज़ार में मान के चलता हूँ, तीस हज़ार स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने क्या किया है, एक सौ सैंतीस से ऊपर का स्कोर किया है। भैया यही लोग तो वैकेंसी लेंगे, लास्ट में फाइनल सिलेक्शन कौन लेगा, जो 130 से ऊपर स्कोर कर रहा है, है ना। तो वो तो उसकी तैयारी अच्छी है। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो इसको पीछे करना पड़ेगा, इसको पीछे करना पड़ेगा, तब आप सिलेक्शन ले सकती हो। तो इसको पीछे करने के लिए आपको डबल मेहनत करनी होगी। तो आप सोच रहे हैं कि यार थोड़ा बहुत पढ़ के ही काम हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। अगर आपको सिलेक्शन लेना है सीजीएल में, फाइनल में, तो आपको अच्छे से तैयारी करनी होगी, इनसे आगे, इनसे तेज़ दौड़ना होगा, तभी आप इनको पीछे कर सकते हो। तो ये एक रियलिटी है, ठीक है। अब देखिए मैं दोबारा से बता देता हूँ, ठीक है। देखिए जैसे यहाँ पर डेटा है, ये एक इकतालीस हज़ार का है, ये 125 प्लस वाले हैं, तो एक इसमें इकतालीस हज़ार में, तो इसमें एक सौ सैंतीस प्लस वाले भी तो है ना, एक सौ सैंतीस प्लस वाले, मतलब आप कन्फ्यूज़न मत करना कि आपने इकतालीस हज़ार ये बता दिए है ना, और इक्कीस हज़ार ये बता दिए, तो आप इकतालीस और इक्कीस जोड़ लो बासठ हज़ार हो गए। फिर आप ये भी जोड़ लो कि आपने अस्सी हज़ार ये बता दिए, ठीक है, तो एक एक लाख चालीस हज़ार आपने ये बता दिए। ऐसे मत जोड़ना, ये गलत हो जाएगा आपका प्रेडिक्शन। एक लाख आप इनको भी जोड़ दो कि दो लाख चालीस हज़ार हो गए, और यहाँ पर भी आप ऐड कर लो कि एक लाख चौबीस हज़ार ये है, तीन है ना, तीन लाख तीन लाख साठ हज़ार हो गए। तो ऐसे ये ये चीज़ें आप माइंड में क्रिएट मत करना, जो मैंने बताई वो चीज़ें बिल्कुल सही है, ठीक है। तो आपने देख लिया होगा कितने स्कोर करने वाले कितने स्टूडेंट हैं, और आग, अगर आपको फाइनल सिलेक्शन चाहिए तो आपको क्या करना होगा मैंने आपको बता दिया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video. और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं आपको दे सकता हूँ, आप कमेंट करके बता देना।